हालो और वेलकम, अब वेरी गुड बॉर्निंग तु यू, महा काली के मेसेज़स लेके आया है हूँ, चलिए देख लेते हैं, महा काली आप लोगों के लिए क्या-क्या मेसेज़स दे रहे हैं, आज है सैटेड़े, आज है महा का दिन, तो महा को याद कीजिए, मैं जो मंत्र कर नहीं किया, तो सब्सक्राइब कीजिए, ओके, तो चलिए देख लेते हैं, महा आपको क्या कह रहे हैं अभी, पहला कार्ड आया है, क्रिशानों, डेफिनली महा आपको बोल रहे हैं, कि अभी आपको सेल्फ लव की उपर फोकस करना है, आज ऐसा हो सकता है कि आपके मन मे बहुत दुवीदा आ सकता है, शंकत आ सकते है, आपको लग सकते है कि कौन से चीज़ चूज करेंगे, क्या नहीं करेंगे, बट आपको पता है कि आपके मन क्या चाहते है, आपको पता है कि कौन से चीज में आपको सुकुन मिलता है, आपको पता है कि कैसे आपको सुकुन म आज आपको बहुत अच्छे डिसीशन्स लेने हैं, यह फिर लाइफ में कैसे आप आगे बढ़ेंगे, कैसे आप कमी मुवीक होगा, कैसे यह पूरा मन्त आप स्पेंट करेंगे, इसका प्रॉपर गोल आपको सेथ करना होगा, कहीं न कहीं आपको आज डिवाइन सपोर्ट मि new beginnings मिले, तो आज का दिन है contemplations के, आज के दिन है prayers के, अगर आप Krishna जी को भी pray करते हो, यह फिर काली मा को भी pray करते हो, तो आज आपको मा बोल रहे हैं कि देखिए, Krishna और काली यह दो रूप है, यह Divine Masculine और Divine Feminine की दो रूप है, तो आज इनको अगर आप accept करेंगे, अगर मन स आप इनके भगती को accept करेंगे, तो आपके लिए भी बहुत अच्छा results आएगा, कही न कहीं love life को लेके अगर बहुत परिशान थे, तो मा आपको बोल रहे हैं कहीं आपको भी strong होना है, self-esteem के उपर focus करना है, arguments से थोड़ा सा बच्छी है क्योंकि आज आज आप खुद के बहुत जादा argue कर सकते हो, डूसरे के साथ नहीं, चलिए देख लेते हैं, क्या और क्या blessings आ रहे हैं आज, इसके बाद आते है भवतार ही नहीं, यानि कि फलहार ही नहीं मा, देखिए मा एक चीज़ नोटीस किये है, कि जो भी काम आप करते हो, बूसरे लोग credit लेके चले ज kind of बाते या फिर एक छोटा सा mistake, लोग बहुत जादा उसके उपर चर्चा करते हैं, पहिनकरी मा आज आपको बोल रहे हैं, कि आप जो भी काम करे हो, उस काम को protect करेंगे मा, तो आप चिंता मत कीजिए, बद ऐसे बहुत सारे लोग हैं, जो आपके साथ advantage लेते हैं, जो आप आप सिर्फ और सिर्फ अब खुद के goal के उपर सोचिए, खुद के life journey के उपर सोचिए, soul purpose के उपर pray कीजिए, soul purpose को follow कीजिए, आज का दिन है, खुद के self love के उपर focus करने का, आज आप दूसरे person क्या सोचेंगे, दूसरे person क्या करेंगे, दूसरे person कैसे आपको देखना मा आपको बोल रहे हैं कि मन लगा के आप अपने goal के लिए काम कीजिए, बाकि जो सारे चीज़े वो मा सेट कर लेंगे, मा देख रहे हैं कि आप बहुत जादा कोशिश कर रहे हो, बट उसका उतना जादा kind of love या पिर मान लीजिए कि exposure आपको नहीं मिल रहा है, बट मा आप को बोल रहे हैं कि आप ऐसे ही काम करते जाओ, एक दिन जरूर मा आपको दिखाएंगे कि आप क्या डिजाब करते हो, बट आज के लिए मा बोल रहे हैं कि give up मत कर दीजिए, आज के लिए मा आपको बोल रहे हैं कि कोई काम incomplete मत छोड़िए, पूरा complete करेंगे काम को आप और अपना responsibilities को लिभाए हैं, लोगों के साथ आज भी मा बोल रहे हैं कि अगर कोई आपके साथ बहुत गलत किया है, उसके साथ भी गलत करने के लिए मत सोचिए, वो मा के पर छोड़ दीजिए का मा देख लेंगे, लास्ट कार आ रहे हैं वैरभी योगी नी, spiritual awakening हो रहे हैं, root chakra healing हो रहे हैं, रोटी कपड़ा मकाम के चिंता दूर कीजिए, क्योंकि मा आपको मदद करेंगे, financial abundance आ रहे है, spiritual awakening आ रहे है, third eye opening हो रहे है, कईना कहीं आप अगर spiritual worker हो, तो आज का दिन है प्राथना करने का, क्योंकि मा आपको सपने में खुद कुछ बोलेंगे, और इस चीज मां को परिक्षा ले रहे है, तो कहींना के एक बहुत अच्छा नतीजा आ रहा है, एक कहींना के एक darkest cycle को आप इंट करे हो, उसके बाद जब enlightenment आएगा, तो आप खुद भी surprised हो जाओगे, तो एक unexpected blessings के लिए तयार हो जाए है, क्योंकि मां आपके लिए एक बहुत unexpected rewards लेके आ काले के लिए.